नमस्कार दोस्तों, जय के वीडियो में आपका एक बार फिर से स्वागत। आज मैं बताने जा रहा हूँ आपको अपनी स्टोरी मतलब मैं बचपन की अपनी स्टोरी, जिसके बारे में मुझे सिर्फ मुझे ही पता है, ये मैं किसी को आज तक मैंने बताया नहीं है, सिर्फ मैं आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ। तो वीडियो पूरी ध्यान से देखो, अगर स्टोरी थोड़ी भी अच्छी लगे, इसमें कुछ माइनस प्लस लगे तो कमेंट करो, और थोड़ी भी अच्छी लगे वीडियो तो लाइक करो, अपने दोस्तों के ज़्यादा शेयर करो, क्योंकि स्टोरी तुमको पता है ना सुनना कितना ज़्यादा खतरनाक। इसको मैं दो पार्ट में डिवाइड करने वाला हूँ, तो ये सिंगल पहला पार्ट है, उसके बाद सेकंड पार्ट आएगा। अगर ये वीडियो गई इसमें 1 के कमेंट आ गए तो सेकंड पार्ट में लाने वाला हूँ। ये बात तब के जब मैं था 12 साल का और मैं गया था मुंबई। 12 साल मुंबई गया था मैं। वो थोड़ी स्थिति इधर उधर थी ना, इसके पहले की जो मैं बताऊंगा किसी ब्लॉग में ऐसे बताऊंगा, मतलब सिंपल से थोड़ा और आगे जाके बताऊंगा। मैं स्टार्टिंग करता हूँ 12 साल से। जब मैं 12 साल का था मैं गया था पुणे, और मैं एक होटल में करता था वेटर काम। वेटर काम करता, सामने बहुत ही बड़ा कॉलेज था, बहुत बड़ा डिग्री कॉलेज था, समझ रहे हो बात आप लोग, बहुत बड़ा डिग्री कॉलेज था। और उस डिग्री कॉलेज में diploma, BCS, engineering A to Z था, A to Z था। तो उसमें लड़कों से ज़्यादा आप मानोगे नहीं लड़कियों दोस्ती थी। छोटा बच्चा मासूम सा दोस्ती थी। तो भाई अब इतना, तब मुझे ये सब कुछ पता भी नहीं, जैसा कि आजकल नहीं चल रहा है लड़के लड़की दोस्त हो गए, प्रपोज कर दिया, ये सब दुनियादारी, तब होता भी नहीं था। ये 2000 मतलब मुझे लगता है 2014 13 14 15 की बात है। तब मुझे भी कुछ पता नहीं था और ज़्यादा लोगों को भी नहीं पता था ऐसा कुछ, मतलब ऐसी चीज, मतलब दोस्ती मेरी पूरी थी। एक एक लड़की का नंबर, भाई साहब मैं ऐसे नंबर रखता था लोगों के, ऐसे नंबर रखता था कि मोबाइल से डिलीट ना हो जाए, इसलिए मैं स्क्रीनशॉट बना के रखता था, फोटो स्क्रीनशॉट फोटो बना के रखता था मैं, कि ताकि कोई भी मेरे से कोई अगर नंबर है तो वो डिलीट ना हो जाए, समझ रहे हो बात। और भाई मेरा अच्छा खासा काम चलता था, मैं 100-100 200-200 रुपए के लिए लोगों को नंबर देता था। कोई लड़का बोला ना इसका नंबर, अपने को तो पता नहीं था, लड़कियां भी मतलब पूरा मानती थी, मेरा बर्थडे मनाते थे। जहाँ मैं काम करता उसकी गोली मारो, 4000 तनख्वाह थी और खाना पीना सब उधर ही था मेरा। वेटर काम करता, तुमको तो वेटर में कितनी तनख्वाह मिलती है। और मैं जहाँ पे लगा था रेस्टोरेंट था, छोटा सा रेस्टोरेंट, मतलब वहाँ नाश्ता वास्ता ही मिलता था, तो टिप का कोई चांस नहीं था। हाँ लोग यार दोस्त होते थे मेरे, मतलब ऐसा जो पढ़ते थे उस स्कूल, उस कॉलेज में, सॉरी उस कॉलेज में, तो वो लोग मतलब मुझे खिलाते थे, खिला देते थे। किसी का बर्थडे वगैरह हुआ तो मुझे बुला लेते थे, किसी का बर्थडे हुआ तो मुझे अच्छा अच्छा खिलाते थे, तो हाई फाई घर के थे, बढ़िया था, पूरा प्यार था मस्त। मैंने वहाँ काफ़ी दिन इंजॉय किया, बढ़िया किया, दोस्त मिले बहुत सारे वहाँ पे। और उसके अलावा मुझे अभी मैं अपना काम बता रहा हूँ, मैं वेटर काम जरूर करता था, पर मेरा एक सेकेंडरी एक और काम था। सेकेंडरी ऐसा काम था कि मैं 100-150 रुपये ऐसा डेली, किसी दिन 100-200 ऐसे बना लेता था मैं, अपना खर्चा पानी जो नॉर्मल था ना, क्योंकि मुझे पैसे जो मिलते थे, मैं 4000 मुझे घर भेजने पड़ते थे, क्योंकि मेरे पास दो भाई पढ़ रहे थे उस टाइम। वो मैंने बोला इनकी पढ़ाई नहीं तोड़वानी, मैं इनको पढ़ाऊँगा, अगर मैं नहीं पढ़ाऊँ तो। अब मैं 12 साल का था तो मैंने छवीं क्लास में मैंने नाम लिखा के मैं चला गया, 12-13 साल का रहूँगा, 6वीं क्लास में नाम लिखा के मैं चला गया था। उसके बाद ये तो नॉर्मल था, मतलब मैं पढ़ने में काफ़ी ज़्यादा तेज था, तो मेरे लिए कुछ ऐसा नहीं था कि मैं 1-2 क्लास नहीं पढ़ा तब भी। लेकिन मेरा यह था कि मैं अपने भाइयों को पढ़ाऊँ, मैं अपने भाइयों को पढ़ाने में वहाँ चला गया। 4,500 तनख्वाह थी, 2-3 महीने बाद 4.5 हो गई, 5 6 6 हुई, तब मैं वहाँ से आया था। 1-1.5 साल में आया था वहाँ पे। तो वहाँ पे ऐसा हुआ था कि वहाँ पे मैंने बहुत मज़े किए। मैं तो वहाँ इतना मज़ा था मुझे, मैं घर भूल गया था। मतलब ऐसा जो मालक थे उनकी वजह से नहीं, मालक तो इतना गंदा था ना, इतना गंदा था मैं आपको बता नहीं सकता। मालक बड़ा गंदा था। गंदा मतलब ऐसा था कि वो पैसे रख लेता था लोगों के। मैं जब एक बार मैं आया था एक साल में घर, उसने मुझे बोला कि वापिस आ जाना पैसे दे दूंगा। मैंने बोला अभी अभी मैं नहीं आ सकता। बोला कि अगर तो इतनी जल्दी नहीं आया, अब तुम छोटे, इतना छोटा सा बच्चा अगर घर आता है एक साल में तो बंदा 2 महीने भी ना लगाए घर में, खुद सोचो। अगर ये कंप्लेन मैं बता रहा हूँ आपको, मेरे साथ जो गुजरा है वहाँ पे इतने लोग, और उसकी सज़ा उसको अभी भी मिल रही है। मैं रिवील कर दूंगा, लेकिन अभी ज़रा टाइम है थोड़ा सा, मैं रिवील कर दूंगा। तो मैंने वहाँ पे एक साल गुजार के मैंने वहाँ पे, उसके बाद मैं लोगों से मेरी बॉन्डिंग अच्छी हुई। तुमको पता है मेरा तरीका जो बात करने का बहुत ही कूल है। ऐसा बोलते हैं लोग कि आप बहुत अच्छा बोलते हो। मैं हंसी मजाक वाला हमेशा खुश रहने वाला बंदा हूँ। मेरे को टेंशन वेंशन नहीं आती कोई चीज़ की, चलो भैया इसकी टेंशन ये करना है, टेंशन थोड़ी, कुछ पैसा बनाओ यार, पैसा कमाओ, पैसे से हर चीज़ दूर, मेरे हिसाब से ऐसा है। और उस प्रभु का नाम लो जिसने अच्छी अच्छी ज़िंदगी दे दी है आप लोग। चलो फिर आते हैं मेन टॉपिक पे। टॉपिक ऐसा कि मैंने फिर एक साल लगा के मैं उसके बाद एक महीने के अंदर ही चला गया, मतलब मेरे पैसे लेने। उसने मेरे पैसे जब मैं दोबारा आने लगा तब वो उस चीज उसका पैसा दिया मुझे, मतलब कि ऐसा ऐसी बात। तो उस मालक का तो छोड़ो, मैं ऐसा था कि मेरे लोगों में इतना लड़के लड़कियों में इतना प्यार था ना, लड़कों से ज़्यादा लड़कियाँ जानती थी, और लड़के भी जो जो जानते थे भाई हाई फाई थे, मतलब अच्छे थे एकदम दिल के पूरा एकदम कि भाई पढ़ने आ रहे हैं। अगर मैं गरीब बच्चा हूँ या मैं गरीब बच्चा हूँ और वेटर काम करता हूँ, ना ना ऐसी कोई महंगे महंगे फ़ोन होते थे उनके पास। मैं बोलता हूँ मुझे फ़ोन ज़्यादा लगाओ तुरंत दे देते थे। उसके अलावा मतलब ऐसी दोस्ती थी ना मेरी कि तुम लोग जानोगे नहीं। मैं काफ़ी दिन तक वो लोग मुझे व्हाट्सएप पे फ़ोन पे मतलब पूछते थे कहाँ है जय। वो वहाँ पे मैं जय ही नाम था मेरा, जय के नाम से लोग जानते थे मुझे, जय सिंह जय के नाम से। तो बोलते कहाँ है भाई। मतलब मैंने जब वहाँ छोड़ भी दिया ना तो मैंने वहाँ 4-5 साल तो निकाले थे मेरे हिसाब से। उसके बाद मैं मेरी 9th मैंने 3-4 साल निकाले। 9th में जब मेरा एडमिशन हो गया था, उसके बाद 9th मैंने आधा निकाला। उसके बाद मैं 10वीं में पढ़ने के लिए आ गया। तो मुझे मैंने बोला अगर 10वीं पढ़ूंगा ना, 10वीं बहुत ही बहुत टफ। तो फिर एक बंदा वहाँ पे ये भी था कि तुमको 10वीं करा के और भी कुछ करा दूंगा, मतलब वो एक तरफ भगवान का रूप था। लेकिन मेरा ऐसा था कि मैं अगर पढ़ने में लग गया, अगर मैं पढ़ने में लग गया तो हो जाएगी दिक्कत। दिक्कत ऐसी, अगर मैं पढ़ने में लग गया तो मेरे छोटे भाई बहन ऐसे हो जाएंगे, और मैं पढ़ूंगा तो भी काम कैसे करूंगा। पार्ट टाइम के लिए दिक्कत बहुत थी, मैं अकेला था वहाँ पे। इसी करके उस भाई को मैंने धन्यवाद बोला। उसका नंबर मैं लिया था, कोशिश करूंगा निकालूं उसको, मैं कांटेक्ट करूं। बहुत ही गुड बंदा था वो, मतलब वहाँ सारे लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे थे। मेरे फेस पे थोड़ी लाइट ज़्यादा पड़ रही है, इसकी वजह से आंखें थोड़ी मेरी बंद हो रही है, इसको आप इग्नोर करो, ठीक है। उसके बाद मैंने वहाँ पे जो काम किया उतने दिन अच्छे खासे काम किया। उसके बाद वहाँ पे लोग मिले मुझे, अच्छे में अच्छे मिले, लड़कियाँ जानती थी। मैं ये बता रहा था आपको इंटरेस्टिंग जो स्टोरी है, इंटरेस्टिंग वो ये है कि मैं वहाँ पे लोगों को नंबर देता था। कोई बोलता ना इस लड़की का नंबर दे दे, उसका दे दे, तब मैं अपने को पता ही था वो भी आपस में दोस्त ही थे, मतलब ऐसा कुछ हुआ नहीं, किसी का कोई कांड भी नहीं हुआ, मैंने आज तक कुछ कांड सुना भी नहीं, लोगों को जानता भी नहीं हूँ। एक बंदा था, एक दोस्त थी मेरी, उसका नाम मैं नहीं लेना चाहता हूँ अभी, हाँ लूँगा उसको। मैंने अपने नाम का सिम भी निकलवा के दिया था, पहले मैंने उसके नाम का लिया था, उसके बाद उसका सिम इमरजेंसी में ख़राब हो गया तो मैंने अपना सिम नहीं अपने नाम लेके उसको दिया था। वो भी लड़की बहुत अच्छी थी भाई, उसका बॉयफ्रेंड था एक, मतलब मेरी तो खाली दोस्ती थी अपने, मैं तो बच्चा था, उसका बॉयफ्रेंड तो मुझे पता भी नहीं था ये बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड होता भी कुछ। लास्ट टाइम की बात, जब उसका गर्लफ्रेंड था उसका, भाई साहब ऐसी मेरी दोस्ती थी ना, एक बार उन दोनों में लड़ाई हो गई, लड़ाई इतनी हो गई कि भाई ब्रेकअप तक बात पहुंच गई। उसका मुझे फ़ोन आया, मैं गाँव में था, उसका मुझे फ़ोन आया। मैं गाँव कैसे आया और क्या क्या हुआ वो भी बताता हूँ आपको। मैं गाँव आया था, मैं जब गाँव आया उसका मुझे 9:30 बजे आया। गाँव में लोग 7 बजे सो जाते हैं नॉर्मली। मैंने सोचा किसका फ़ोन आ गया, तब फ़ोन भी मतलब 3G था, तब ऐसा कुछ था नहीं। उसका फ़ोन आया तो उसने बताई, मैंने रात को उस बंदे को फ़ोन किया, उसको समझाया, देख भाई ऐसा नहीं होता, ऐसी ऐसी बात है। भाई साहब मैंने उसको बहुत अच्छी तरह समझाया। मैं बोला यार क्या, मैं तो एकदम love Guru बन चुका हूँ, मुझे तो बाद में ऐसा रियलाइज मैं तो love Guru बन चुका हूँ यार। मैंने उसको बहुत अच्छी तरह समझाया, समझाने के बाद तब जाके उनकी शादी, अब उनकी शादी होगी मतलब, तो उसके बाद उनकी कोई लड़ाई नहीं हुई। मैंने सोचा यार मैंने तो कुछ एक्सपीरियंस भी नहीं किया और मैं इतना अच्छा कैसे बोल रहा हूँ। इसकी मैं सीरीज लाने में मतलब मैं समझा सकता हूँ कि रिलेशनशिप कैसे बिल्डअप कैसे करते हैं। मेरे को अपना खुद एक्सपीरियंस नहीं, मतलब मैंने लोगों को देखा, मैंने इतना ज़्यादा देखा है ना, इतने लोगों को समझाया भी है, काफ़ी लोगों को मैंने समझाया कि भाई ये ऐसे कैसे रहना चाहिए, कैसे करते हैं, छोटी छोटी बातों को लेकर कैसे डिपेंड करते हैं। सोच रहा हूँ ना कि मैं love Guru बन जाऊँ, मतलब लोगों को एडवाइस दूँ ऐसे कि मतलब कि रिलेशनशिप कैसे बिल्ड करते हैं, छोटी छोटी बातों कैसे लड़े ना लड़े। मैं सोच रहा हूँ इस बात पे, इस टॉपिक पे मैं एक सीरीज चालू करूँ। अगर आप मुझे कमेंट करके बोलोगे जय भाई आपको थोड़ा बहुत अगर एक्सपीरियंस है या जो भी जानना चाहता है तो मुझे बताए, मैं अच्छा खासा बता लेता हूँ। जैसे कि आपने देखा होगा पीछे वीडियो में कि मैंने कई लोगों को ऐसा समझाया, मतलब कई दोस्त थे मेरे, मैं इन सब चक्करों में नहीं पड़ा हूँ, पहले बता रहा हूँ जी। मेरे पास अपना ट्रैफिक बहुत था घर का, इन सब चीज़ों का कि मैंने ये करना है वो करना है। तो तुम लोग अब समझ जाओ अगर ये जानना चाहते हो तो। अब मैं बताना चाह रहा हूँ आप लोगों को वो कि जहाँ पे मैं काम करता वो जो सेठ था, अब मैं 2-3 साल 4 साल वहाँ पे लगा के आया। अब मेरी 10वीं थी, मैं बोला 10वीं अगर 10th नहीं करूँगा, मैं अगर रेगुलर नहीं पढ़ूंगा तो फिर हो जाएगी दिक्कत, और दिक्कत ऐसी हो जाएगी मैं फेल हो जाऊँगा, तो फिर तुमको पता फेल होना कौन पढ़ता है। बोला एक आधी डिग्री तो हो, मतलब डिग्री मतलब 10th का रिजल्ट तो हो कम से कम हाथ में पास होने के लिए। तो मैं बोला उसका, मैंने उसका हिसाब किया, हिसाब भी कभी भी काम आ सकता है, मैं 10वीं तो कर लूँ।
इसके चक्कर में आया और उस बंदे ने मेरे पैसे नहीं दिए। उसने मुझे बोला 15 दिन में दे दूंगा। उसका 15 दिन बाद वो बंदा मुझे बोलता है कि आ जाओ तब दूंगा, आके 6 महीने लगाओ तब दूंगा। अब मैं 10वीं तो चाहिए ना, तुमको पता है करना ही पड़ेगी। 10वीं करने के बाद मैं तो वहाँ गया नहीं और मेरे उसने मेरा पैसा भी नहीं दिया। और वो जिस हाल में है उसको मैं कितना खुश हूँ आप लोग वीडियो में देख सकते हो मैं कितना खुश हूँ। तो मुझे उसको कोई टेंशन नहीं, ठीक है जी। मुझे भगवान बहुत अच्छे लगे, अब मैं बहुत कृपा है मेरे पास प्रभु की। और उसको उसका हाल जो है देख जानता हूँ मैं क्या है अभी, मतलब कि आज बाजू बात होती रहती है मेरी। और वहाँ के लोग मतलब और बाकी सब लोग अच्छे थे, जो जहाँ कॉलेज था वहाँ पे पूरे लोग अच्छे थे, पूरा अच्छे थे। और इसका जो सेकंड पार्ट मैं बताऊंगा उसमें और भी डिटेल में आप लोगों को, अगर आप लोग उस बंदे के बारे में जानना है तो मुझे कमेंट करो, अगले वाली वीडियो में उसके पूरे डिटेल के साथ उसके फोटो के साथ आप लोगों को बताऊंगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, तो रखो अपना ध्यान। जय जय श्री राम।